स्वागत है आप सभी का NewsroomPost में, मैं आपके साथ कुणाल। IPL 2024 का सातवां मैच chennaisuperkings और gujarattitans के बीच खेला गया था, जो काफी एकतरफा रहा। सीएसके ने बड़ी ही आसानी से gujarattitans को हराकर इस आईपीएल दूसरी जीत अपने नाम की। इस मैच की एक और खास बात रही और वो खास बात थी Mahendra Singh Dhoni का लाजवाब कैच, जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। उन्होंने gujarattitans के खिलाफ मैच में 42 वर्ष की उम्र में एक ऐसा शानदार कैच लपका जिस पर फैंस खूब रिएक्ट कर रहे हैं और इसका वीडियो भी social media पर खूब शेयर किया जा रहा है। तो आइए माही के उस शानदार कैच के बारे में थोड़ा आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल मैच के दौरान एक वक्त गुजरात ने 34 रनों पर 2 विकेट गंवा दिए थे। हालांकि उसके बाद साई सुदर्शन और विजय शंकर क्रीज पर थे। ये दोनों तमिलनाडु के ही खिलाड़ी हैं और चेपॉक उनका होम ग्राउंड है। ऐसे में दोनों ही chennaisuperkings के लिए खतरा बन सकते थे। कैप्टन ऋतुराज ने नियमित गेंदबाजों को लाइनअप से हटाते हुए बॉल को डेरिल मिचेल को थमाई और उन्होंने अपने पहले ही ओवर में विजय शंकर को पवेलियन भेज दिया। गुजरात की पारी के 8वें ओवर की तीसरी गेंद पर मिचेल की गेंद पर शंकर के बल्ले का किनारा लेकर पीछे की तरफ गई। वहां मुस्तैद खड़े dhoni ने अपनी दाईं ओर डाइव लगाकर कैच लपका। इस दौरान उन्होंने करीब 2.3 मीटर खुद के शरीर को हवा में स्ट्रेच किया। उस वक्त उनके पास रिएक्शन टाइम 1 सेकंड से भी कम का था। हालांकि उन्होंने कोई गलती नहीं की और विजय शंकर को पवेलियन भेज दिया। कैच लेने के दौरान dhoni के दोनों पैर हवा में थे। dhoni के इस कैच को देख उनके जिगरी यार सुरेश रैना खुशी से गदगद नजर आ रहे थे। उन्होंने इंस्टाग्राम पर dhoni का वीडियो शेयर कर लिखा कि ये बात याद रखिए सर, माही भाई हमेशा मजबूत बने रहते हैं और सभी को प्रेरित करते रहते हैं। टाइगर अभी जिंदा है। dhoni का ये कैच इसलिए भी खास है क्योंकि पिछले साल आईपीएल के बाद उन्होंने अपने घुटने की सर्जरी कराई थी। हाल ही में वो रिहैब से वापस आए हैं और इसके बाद भी बिना किसी डर के टीम के लिए इतना शानदार कैच लपका। 42 की उम्र में dhoni एक युवा वाली फिटनेस दिखा रहे हैं और सीएसके के लिए बेहद खास है। वह गुजरात के खिलाफ बैटिंग के लिए नहीं उतरे, लेकिन अपनी फील्डिंग से जरूर फैंस का दिल जीत लिया। अब थोड़ा मैच की बात करें तो chennaisuperkings ने IPL 2024 के सातवें मैच में gujarattitans को 63 रन से हरा दिया है। पहले बल्लेबाजी करते हुए चेन्नई ने 20 ओवर में 6 विकेट गंवाकर 206 रन बनाए थे। जवाब में गुजरात की टीम 20 ओवर में 8 विकेट गंवाकर 143 रन ही बना सकी। इस जीत के साथ ऋतुराज गायकवाड़ की अगुवाई में चेन्नई की टीम अंक तालिका में 4 अंक के साथ शीर्ष पर पहुंच गई है। अब सीएसके का अगला मैच 31 मार्च को दिल्ली कैपिटल से विशाखापट्टनम में होगा। तो माही भाई का वो लाजवाब कैच आपको कैसे लगा, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहिए NewsroomPost.